Hello my lovely students, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. In this video I will discuss trigonometry. मैं trigonometry का शॉर्टकट वे यानी एक ट्रिक बताऊंगी ताकि आपको trigonometry के sine theta, cos theta and tan theta यानी जितने भी इसमें आपके एंगल्स हैं उनकी वैल्यू आपको याद हो जाए। चलिए without wasting a time let's start. और इसमें हम लोग पाम से हम लोग याद करेंगे, ठीक है। देखो कैसे, ये हमारी स्क्रीन पे आपको पाम दिख रहा होगा, जस्ट लाइक this, जैसे ये मेरा पाम है, ठीक है। अब मैं इसमें इसके पाम में हम लोग एंगल को डिनोट करते हैं, लाइक थंब को मैंने कह दिया 90 डिग्री, ठीक है। आपके इंडेक्स को मैंने कह दिया 60 degree, then this one is 45 degree, then this one is 30 degree and ये आपका हो जाएगा 0 डिग्री। अब बस यही रूल से हम लोग सॉल्व करेंगे। अब देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले अगर trigonometry में हमें साइन थीटा, साइन की वैल्यू, कॉस की वैल्यू और टेन की वैल्यू निकल आए तो इसी के अपोजिट तो होते हैं sec, cosec and cot theta, तो वो तो आराम से निकल आती है। चलो इसको पहले हम लोग देख लेते हैं साइन को। यहाँ लिखा हुआ है मैंने साइन थीटा। इसकी ट्रिक के लिए आपको ये फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, फिंगर्स, फिंगर्स बिलो, ठीक है, एंड अपॉन टू। बस इसमें आपको अब वैल्यू पुट करनी है और आपका आंसर निकल कर आना है। चलो देखो कैसे। सपोज मैं ले लेती हूँ साइन थर्टी डिग्री ले लेती हूँ, ठीक है। तो लिखते हैं साइन थर्टी डिग्री। अब फिंगर्स बिलो यानी इस थर्टी डिग्री से बिलो कितनी फिंगर है, एक ही फिंगर तो दिख रही है, तो एक जब फिंगर दिख रही है तो हम लोग यहां पर क्या लिखेंगे, वन, ओनली वन बिलो है ना, एंड अपॉन टू। तो यानी साइन थर्टी की वैल्यू आपकी कितनी आएगी, साइन थर्टी की वन का अगर रूट करोगे, अंडर रूट वन निकालोगे तो क्या आएगा, वन आएगा अपॉन टू ऑलरेडी। तो साइन थर्टी की वैल्यू हमारी क्या आ गई, साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। अब हम लोग दूसरा देख लेते हैं। ये तो चलो एक निकाला, देखिए सारे निकल पाते कि नहीं निकल पाते हैं। अब लिखेंगे हम लोग साइन सिक्सटी, ठीक है, sine sixty, then again fingers below, fingers below. ये जो साइन सिक्सटी वाली फिंगर है, इस फिंगर से नीचे कितनी फिंगर है, one two three, three finger है, तो मैंने थ्री लिखा, अंडर रूट में लिखा था अपॉन टू, यानी साइन सिक्सटी की वैल्यू हमारी क्या आ गई, अंडर रूट थ्री अपॉन टू। ये बात क्लियर, ठीक है। चलो अब हम लोग कॉस में देखते हैं। कॉस से पहले एक और देख लेते हैं, इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन है, लाइक फोर्टी फाइव वाला हम लोग देखते हैं। देखो साइन 45 डिग्री। अब ये 45 डिग्री की बात हो रही है, ठीक है, इससे नीचे देखो कितनी है आपकी फिंगर आ रही है, वन एंड टू, टू आ रही है, तो अंडर रूट में टू अपॉन टू। अब साइन 45 की value under root two upon two तो नहीं होती है। अब देखो हम लोग क्या करते हैं, हमको ये पता है अगर अंडर रूट टू का मल्टीप्लाई अंडर रूट टू से करें तो ये कितना आ जाता है, टू आ जाता है। तो हम लोग इसको एक्सपेंड करके लिख सकते हैं, ये अंडर रूट टू ऊपर ऐसे ही लिखा रहेगा और नीचे वाले की value under root two into under root two लिख सकते हैं, यस लिख सकते हैं। अंडर रूट टू से अंडर रूट टू कैंसिल हो जाएगा एंड then यहाँ पर हमारा आ जाएगा one upon under root two, यानी साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या आ जाएगी, one upon under root two. इसका थोड़ा सा कैलकुलेशन है, ठीक है। I hope so ये आपको ट्रिक अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक। अब देखो यहाँ पर हम लोग देखते हैं, इसको पहले मैं इरेज कर देती हूँ, समझने में आसानी होगी, ठीक है। अब हम लोग किसको देखेंगे, कॉस की वैल्यू निकालेंगे। अब कॉस की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पर हम कॉस लिखेंगे और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे पहले देख लेते हैं। यहाँ मैंने लिखा कॉस, कॉस थीटा की वैल्यू। अब ये फिंगर्स अबव हो जाएगा, साइन में फिंगर्स बिलो था, इसमें फिंगर्स अबव हो गया, ठीक है। अब कॉस हम 60 निकालते हैं, ठीक है। तो कॉस 60 की वैल्यू देखो कैसे निकालेंगे, फिंगर्स अबव, यानी इस फिंगर के अबव कितनी है, ओनली वन फिंगर है ना, तो यहाँ पे वन आया अंडर रूट टू का और ये टू, ठीक है, अंडर रूट वन का। अंडर रूट वन का रूट जब करते हैं तो क्या आता है हमारा वन अपॉन टू, यानी कॉस सिक्सटी की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, वन अपॉन टू। ये बात क्लियर हो गई। अब देखो एक और हम लोग देख लेते हैं इसी में, अम, अब देखती हूं मैं कॉस फोर्टी फाइव, ठीक है, कॉस फोर्टी फाइव लिखती हूँ, अगेन फिंगर्स अबव, ये फोर्टी फाइव से कितने ऊपर, इस फिंगर के ऊपर कितनी फिंगर है, one finger and this is two finger, यानी ये under root two upon two. अब again under root two upon two तो नहीं होता है, तो इसको फिर से हमको क्या करना है, जो टू था ये कैसे आ सकता है, under root two into under root two करेंगे तभी तो हमारा ये टू आता है, तो बस वही लिखना है, अंडर रूट टू ऊपर लिखेंगे, नीचे under root two into under root two, तो ये हमारा आ जाएगा टू से टू कैंसिल अंडर रूट वाला, one upon under root two, यानी कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू हमारी आ जाएगी one upon under root two. अब देखो ये तो हमने निकाल लिया साइन और कॉस की वैल्यू, साइन की निकाल लेंगे। अब आप कहोगे मैम एग्जाम में कॉसेक आ गया या हमारा जो है, अम, सेक आ गया, ठीक है, तो कैसे हम लोग इसको करेंगे। देखो सिंपल सी बात है, साइन की रेसिप्रोकल करना कितना इजी होता है। सपोज, सपोज हमारे पास क्या है, कॉस थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, under root three by two, ठीक है, ये आ गया। तो अब हमें निकालना है कॉस का उल्टा सेक होता है ना, तो सेक की वैल्यू निकालनी है सेक थर्टी की, तो क्या आ जाएगा two upon under root three. Simple, इसमें इतना घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो ये वाला पोर्शन हमारा क्लियर हो गया। अब बात करते हैं टैन। टैन कैसे निकालेंगे? देखो टैन का क्या होता है आपको पता है, साइन अपॉन कॉस, ठीक है। तो यानी आपको लिखना क्या होगा, साइन अपॉन कॉस नहीं लिखना होगा, इसमें लिखना होगा fingers below upon fingers above under root में, ठीक है। ये टैन थीटा का आपको इस तरीके से निकलने को आएगा। अब सपोज आपके पास आपको निकालना है टैन 90 डिग्री, ठीक है, कैसे निकालोगे? टैन 90 निकालने के लिए पहले क्या लिखोगे, इसके नीचे कितनी है, one finger, two finger, three finger, four finger, आपने फोर लिखा अंडर रूट का, ठीक है। फिंगर्स अबव, अब ये 90 के ऊपर कौन सी फिंगर है, कोई फिंगर नहीं है, यानी जीरो हो गया, तो हमारा ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो अंडर रूट फोर का मतलब two upon zero, two upon zero का मतलब क्या हो जाता है, जब भी आप किसी भी नंबर को एक्स वाई जी कोई भी नंबर है उसको जीरो से डिवाइड करते हो तो वो हमारा आ जाता है नॉट डिफाइंड, ठीक है, ये बात क्लियर है। अब आप टैन नाइनटी का जब निकालोगे तो क्या आ जाएगा, ये नॉट डिफाइंड नंबर होगा, ठीक है। चलो अब इसमें हम लोग दूसरा देख लेते हैं। दूसरा क्या है, हम ले लेते हैं टैन फोर्टी फाइव, ठीक है। टैन फोर्टी फाइव लिया, फिंगर्स बिलो फोर्टी फाइव के ऊपर कितनी फिंगर है, वन टू, टू फिंगर है अंडर रूट में, ठीक है। बिलो कितनी फिंगर है, one two, two finger under root में, under root two under root two cut गया, वन आया, तो टैन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी आ गई, वन। तो ये आपके पाम रूल थे, like 90 degree, then 60 degree, then 45, then 30 and then 0 degree. ये बात आपको क्लियर हो गई, इस तरीके से आपको निकालना है। अब चलो एक बार हम लोग, अ, टेबल के फॉर्म में देख लेते हैं। अगर आपके टेबल में आपको सिर्फ और सिर्फ साइन की वैल्यू याद हो जाएगी तो आप कोई भी आराम से वैल्यू निकाल सकते हो। देखो कैसे, जैसे ये हमारे पास पहले मैंने लिख लिया डिग्री ऊपर, ठीक है, 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45, 60, 90, ये वाला ना ही लिखो तो ठीक है, ठीक है, वो तो उसका निकालने पे निकाल लेंगे हम लोग, अभी 90 तक देखते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, साइन। साइन का निकालना, आपने साइन की वैल्यू जैसे मैंने पाम बताया आपने वैसे निकाल लिया, ठीक है। अब कॉस निकालने के लिए क्या करोगे, ये जो साइन की वैल्यू आई है इसको बस रिवर्स कर देना, ऐसे करके लिखना, जैसे ये जीरो वन है तो इधर आ गया, sine sixty three by under root three by two था तो वो इधर आ जाएगा, फिर ये वाला तो ऐसे ही रहेगा और ये वाला इधर आ जाएगा और ये वाला इधर आ जाएगा, आ गया ना।
आप कहोगे साइन और कॉस तो निकल आया, साइन की वैल्यू में पता थी तो कॉस हमने निकाल लिया, तो अब टेन कैसे निकालेंगे? अरे टेन तो और भी इजी है। क्या टेन निकालने के लिए क्या करते हैं, साइन अपॉन कॉस करते हैं। अब साइन अपॉन कॉस का मतलब क्या है, ये जो साइन की वैल्यू है जीरो अपॉन वन, तो जीरो से वन, जीरो को डिवाइड करेंगे वन से तो क्या आ जाएगा हमारा, जीरो आ जाएगा, तो हमने लिख दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, अगर आपको थर्टी निकालना है तो आपका वन अपॉन टू था, देन डिवाइडेड और अंडर रूट थ्री अपॉन टू, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा आपका, ये जो है ऊपर जाएगा, देन ऐसे होगा, तो ये आ जाएगा two into one upon two, ये क्या आ जाएगा आपका two into one upon two into under root three, two से टू कैंसिल हो गया, तो ये आपका क्या आया वन बाई थ्री, तो यही तो आया आपका, ठीक है। अब आप नेक्स्ट में फोर्टी फाइव में देख लोगे तो फोर्टी फाइव में क्या था, one upon root two sine का था और कॉस का भी आपका वन अपॉन रूट टू था। तो अब बस इसको ऊपर ले ऐसे ही करोगे, ऐसे करोगे तो ये आ जाएगा under root two into one, then under root two into one, तो ये पूरा कट जाएगा, वन आ जाएगा, तो आपका ये देखो वन आ गया, ठीक है। अब इसका भी ऐसे ही करोगे तो ये अंडर रूट थ्री आ जाएगा। अब 90 की बात आती है, 90 में क्या कर रहे हो, वन अपॉन जीरो। मैंने आपको बताया हुआ है कोई भी नंबर को अगर जीरो से डिवाइड करेंगे तो वो नॉट डिफाइंड आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया नॉट डिफाइंड. बस अब कॉसेक का क्या करना है, कॉसेक किसका उल्टा होगा आपका, कॉसेक आपका होगा साइन का उल्टा, ठीक है। जो जो साइन की वैल्यू है वो वो कॉसेक में डाल देंगे। जैसे जीरो थी तो यहाँ पे लिख देंगे not defined, one by two था, ये वन बाई टू था, यहाँ आ जाएगा two, one by root two था तो under root two, root three by two था टू बाई रूट थ्री, और ये वन है तो वन का उल्टा वन ही होगा। आप ये ना कह देना वन का उल्टा जीरो होता है, वन का उल्टा वन ही होगा, रेसिप्रोकल कर रहे हैं, ठीक है। अब देन अगेन हम लोग देखते हैं किसका देखेंगे, अब अब हम लोग देखेंगे सेक का। सेक किसका उल्टा होता है, सेक हमारा कॉस का उल्टा होता है, तो वन का उल्टा one, root three by two का उल्टा two by root three, one by root two का उल्टा under root two, one by two का उल्टा टू बाई वन यानी वन, एंड जीरो का उल्टा नॉट डिफाइंड होगा, ठीक है। नाउ ये भी आपका हो गया, समझ में आ गया आपको। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्या है, कॉट। कॉट किसका उल्टा है आपके टेन का, जीरो का उल्टा नॉट डिफाइंड, ठीक है। वन बाई रूट थ्री का रूट थ्री, वन का वन, रूट थ्री का one by root three and not defined का जीरो। ये बात क्लियर हो गई, आई होप सो ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो ये class 10 का जो मैथमेटिक का पेपर आने वाला है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। आपको ईजी और शॉर्टकट तरीका चाहिए होगा जिससे आप आराम से सॉल्व कर सको, ज़्यादा आप आई मीन टेंशन में ना रहो उस टाइम पे। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना। और अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ इसकी और भी वीडियो देख के जाना। Thank you so much and keep support me.